Hello everyone, ITI Bharat skill YouTube channel में दोस्तों आप लोगों का स्वागत है। तो दोस्तों हमारी जो क्लास चल रही है ITI electrician 2nd year वालों के लिए 2023 में जिनका एग्जाम जुलाई अगस्त में है तो उनके लिए क्लास है। अगर आपने हमारे प्रीवियस अगर क्लास नहीं देखी है तो प्लेलिस्ट में जाएं, ITI electrician 2nd year 2023 के नाम से प्लेलिस्ट बनी है, आप वहां जाकर उन वीडियो को अच्छे से देख लें अगर आप अगर सीबीटी एग्ज़ाम में 100% अगर पास होना चाहते हैं। तो हमारा टॉपिक जो चल रहा है एसी थ्री फोर्स मोटर चल रहा है, ठीक है। तो इससे प्रीवियस वीडियो जरूर देख लें। अगर दोस्तों चैनल पर अगर पहली बार अगर विजिट कर रहे हैं तो चैनल को क्या करना है, सब्सक्राइब कर लें और जो ऑल का बटन दिया गया है वहाँ पर ऑल पर प्रेस कर लें, जिससे कि नोटिफिकेशन आपके पास तुरंत पहुँच सके। और पीडीएफ आपको हमारा टेलीग्राम का लिंक दिया गया डिस्क्रिप्शन में, आप वहाँ जाकर प्राप्त कर सकते हैं। तो दोस्तों हम क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दोस्तों आ चुका है। क्वेश्चन में दिया गया कि एसी मोटर वाइंडिंग में आंतरिक जो ग्राउलर का उपयोग करके किस प्रकार का परीक्षण किया जाता है, तो कौन सा परीक्षण करेंगे इसका नाम बताना। दे सकते हैं आप यहाँ चार परीक्षण दिए गए, तो जल्दी से बताएं इसका राइट आंसर कौन सा होगा। ग्राउंड टेस्ट होगा या ध्रुवता टेस्ट होगा, निरंतरता टेस्ट होगा या शॉर्ट सर्किट होगा। जल्दी से कमेंट करें दोस्तों। ये हमारी क्लास प्रैक्टिस क्लास है, क्योंकि जहाँ से ही क्वेश्चन आएंगे अगर आप इन अच्छे से याद कर लेंगे तो 100% आपका सीबीटी एग्जाम क्लियर हो जाएगा। तो जल्दी से बताएं इसका राइट आंसर। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर करेंगे ऑप्शन नंबर डी उनका करेक्ट आंसर होगा, यानी कि ये होगा शॉर्ट सर्किट टेस्ट, मानी कि जो एसी मोटर वाइंडिंग में जो आंतरिक जो ग्राउलर का उपयोग किया जाता है वो किसके लिए किया जाता है, शॉर्ट सर्किट टेस्ट के लिए किया जाता है। अगला हमारा क्वेश्चन दोस्तों ये रहा आपकी स्क्रीन पर दोस्तों आ चुका है। क्वेश्चन में पूछा गया है कि स्टार्टर वाइंडिंग शॉर्ट और ओपन, ओपन फॉल्ट का परीक्षण करने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है। तो किस उपकरण का करेंगे, देख सकते हैं टोंग टेस्टर होता है, और ऑप्शन बी हमारा दिया गया इंटरनल ग्राउलर है, ऑप्शन सी हमारा दिया बाहरी ग्राउलर सॉरी ग्राउलर है, ऑप्शन डी हमारा दिया डिजिटल मल्टीमीटर है। तो कौन सा राइट होगा जल्दी से कमेंट करेंगे सभी साथी, इसका बताएंगे राइट आंसर। तो जल्दी से कमेंट करें इसका राइट आंसर कौन सा होगा चार ऑप्शन में से। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर हमारे कर रहे हैं ऑप्शन नंबर बी उनका राइट आंसर होगा, यानी कि इंटरनल जो होता है ग्राउलर, इसका हम क्या करते हैं स्टार्टर वाइंडिंग शॉर्ट और ओपन फॉल्ट का परीक्षण करने के लिए इस उपकरण का उपयोग करते हैं। अगला क्वेश्चन चलते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा। क्वेश्चन में दोस्तों पूछा गया है कि एसी मोटर सर्किट में फ्यूज़ के अलावा थर्मल कटआउट का उपयोग करने का उद्देश्य क्या है, उसका उद्देश्य बताना हम क्यों करते हैं यूज़। तो ऑप्शन हमारे देख सकते हैं, फर्स्ट दिया भारी भार से सुरक्षा करें, ऑप्शन बी हमारा दिया हाई वोल्टेज से बचाव करें, ऑप्शन सी हमारा लगातार ओवरलोडिंग की अनुमति दें, ऑप्शन डी हमारा दिया गया मृत शॉर्ट सर्किट से बचें। तो बताएं इसमें से राइट कौन सा, कमेंट करके बताएंगे जल्दी से जल्दी, और वीडियो ज़रूर शेयर कर दें जल्दी से जल्दी, सभी लाइव जुड़ जाइए।
कमेंट करें इसका राइट आंसर क्या होगा। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर करेंगे ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा, यानी कि इसमें लगातार ओवरलोडिंग की अनुमति दें, इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन पर दोस्तों आ चुका है। तो क्वेश्चन में पूछा गया है कि परिवर्तित गति पर उच्च प्रारंभिक बल आघूर्ण प्रदान करने के लिए किस प्रकार की मोटर का उपयोग किया जाता है। तो जल्दी से बताएं, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपकी एग्जाम के लिए। तो बताएं इसका राइट आंसर कौन सा होगा। यूनिवर्सल मोटर हो गया, स्थायी संधारित्र मोटर हो या तीन कला स्लिप रिंग प्रेरण मोटर होगा, या फिर आप बताइए थ्री एकल स्क्वायरल केज प्रेरण मोटर होगा। तो कमेंट करें सभी साथी, जल्दी से बताएं इसका राइट आंसर कौन सा होगा। तो सभी का बताएंगे इसका राइट आंसर, चार ऑप्शन में से जल्दी से कमेंट करें सभी। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर करके आएंगे ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा, यानी कि इसमें होगा थ्री कला स्लिप रिंग प्रेरण का मोटर का उपयोग करेंगे। ठीक है, अगला क्वेश्चन चलते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा। क्वेश्चन में दोस्तों दिया गया एसी इंडक्शन मोटर में बल आघूर्ण और स्लिप के बीच क्या संबंध है, उस संबंध को बताना है। देख सकते हैं यहाँ पर चार संबंध दिए गए, अच्छे से आप इसे पढ़िए और कमेंट करके बताइए इसका राइट आंसर कौन सा होगा। तो सभी साथी कमेंट करेंगे, जल्दी से कमेंट करके बताएं इसका राइट आंसर क्या होगा। जल्दी से कमेंट करके बताएं इसका राइट आंसर। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर करेंगे ऑप्शन नंबर बी उनका राइट आंसर होगा, यानी कि ये होगा स्लिप बढ़ाने से बल आघूर्ण क्या होता है, बढ़ता है। इसका राइट आंसर होगा option number B. Next question आपकी स्क्रीन पर दोस्तों ये रहा, जल्दी से पढ़िए और इसका आंसर कमेंट करके बताइए। स्क्रीन पर दिया गया है कि यदि खुले सर्किट में रोटर बाहर हो तो एसी इंडक्शन मोटर का क्या प्रभाव होता है। तो प्रभाव बताना है कि सॉफ्ट का कंपन होगा, मोटर शुरू नहीं होगी या धीमी गति से चलता है, या मोटर में अति गर्म होने पर। तो बताएं इसमें कौन सा राइट होगा, जल्दी से कमेंट करेंगे सभी साथी, जल्दी से बताएं, कमेंट करके जल्दी से कमेंट करें। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं ऑप्शन नंबर डी उनका राइट आंसर होगा, यानी कि मोटर के अति गर्म होने पर इसका प्रभाव पड़ेगा। किस पर, जो रोटर के बाहर जो होता है ना, खुले सर्किट में रोटर बाहर हो तो एसी इंडक्शन का जो प्रभाव होता है वो होता है मोटर के अति गर्म होने पर। ठीक है, अगला क्वेश्चन चलता है हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा। क्वेश्चन में दोस्तों दिया गया कि एसी थ्री फेज मोटर के रिवाइंडिंग के लिए किस प्रकार के तार का उपयोग किया जाता है, उस तार का नाम बताना है, कौन सा तार हम मतलब एसी थ्री फेज मोटर में के रिवाइंडिंग के लिए करेंगे। तो बताएं, चार ऑप्शन से दिए गए, इसका आपको सभी कमेंट करके बताएंगे, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी से बताएं इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए, जल्दी से बताएं।
तो जो भी साथी इसका राइट आंसर हमारा करेंगे ऑप्शन नंबर ए उनका राइट आंसर होगा, यानी सुपर एनामेल्ड कॉपर वायर का यूज़ किया जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन ये हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा। क्वेश्चन नंबर दोस्तों पूछा गया कि वाइंडिंग प्रक्रिया के वेजेज के रूप में किस सामग्री का उपयोग किया जाता है, उस सामग्री का नाम बताना। एम्पायर, कपास, बांस या टेरिलीन। तो कौन सा करेंगे, तो जल्दी से बताएं इसका राइट आंसर, कमेंट करें जल्दी से। तो जो भी साथ इसका राइट आंसर कर रहे हैं हमारा option number C is correct answer होगा, यानी हम इसमें कौन सा उपयोग करेंगे, इसमें बांस, यानी बांस का उपयोग करेंगे, इसका राइट आंसर होगा बांस, इसका राइट आंसर होगा। ठीक है, अगले क्वेश्चन चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दोस्तों ये रहा, और वीडियो को जरूर शेयर करें और चैनल पर पहली बार अगर विजिट करना चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें स्टूडेंट। तो क्वेश्चन में दिया गया आपूर्ति देने से पहले वाइंडिंग में कौन सा परीक्षण आवश्यक है। तो मतलब अगर हमने किसी वाइंडिंग में आपूर्ति दी, यानी कि क्या करा हमने, किसी को सप्लाई दी, तो उससे पहले हमें क्या करना चाहिए, परीक्षण कौन सा करना चाहिए, ये आपको बताना है। तो यहाँ दिया ग्राउंड टेस्ट करना चाहिए, पोलरिटी, पोलरिटी टेस्ट करना चाहिए, ओपन सर्किट टेस्ट करना चाहिए, शॉर्ट सर्किट टेस्ट करना चाहिए। तो बता दीजिए कौन सा टेस्ट करेंगे, तो सभी बताएंगे। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपकी एग्जाम के लिए, तो जल्दी से कमेंट करें सभी साथ इसका राइट आंसर कौन सा होगा। तो जो भी साथ इसका राइट आंसर कर रहे हैं हमारा option number B is correct answer होगा, यानी कि हम क्या करें, पोलरिटी टेस्ट करेंगे। मतलब अगर हम किसी आपूर्ति देने से पहले अगर बाइंडिंग में कौन सा टेस्ट करेंगे, पोलरिटी का टेस्ट करना चाहिए। ठीक है, इसका right answer option number B is correct होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। अगला हमारा क्वेश्चन दिया कि रोटर चालकों को तीन कला मोटर में थोड़ी तिरछी स्थिति में क्यों रखा जाता है। मतलब कहने का मतलब है कि रोटर को तीन कला मोटर में थोड़ा तिरछा स्थिति में क्यों रखते हैं, इसका क्या कारण है, ये बताना है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों ये भी, तो आप बताएं इसका क्या कारण हो सकता है। आप देख सकते हैं चार ऑप्शन आप पढ़िए, इसमें से राइट आंसर बताइए हमें कमेंट करके जल्दी से। सभी साथी बताएंगे इसका राइट आंसर कौन सा होगा चार ऑप्शन में से। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर करके आएंगे ऑप्शन नंबर डी उनका राइट आंसर होगा। यानी इसमें क्यों करते हैं, क्यों करते हैं कि इसका मतलब है कि अधिक समान रोटर क्षेत्र और बलाघूर्ण उत्पादन करने के लिए हम क्या करते हैं, रोटर चालकों को तीन कला मोटर में थोड़ा क्या कहते हैं, तिरछा स्थिति में रखा जाता है। अगला क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन पर। क्वेश्चन में दिया गया कि, कि तीन कला इंडक्शन मोटर के नो लोड टेस्ट में कौन सी हानि निर्धारित होती है, तो कौन सी हानि निर्धारित होती है ये आपसे पूछा गया है। देख सकते हैं यहाँ पर चार ऑप्शन दिए गए, आप बताएं इसमें से राइट आंसर कौन सा होगा। तो सभी कमेंट करेंगे इसका राइट आंसर जल्दी से। तो जो भी साथ इसका राइट आंसर कर रहे हैं ऑप्शन नंबर ए उनका करेक्ट आंसर होगा। यानी हम इसमें क्या करेंगे, लौ हानि इसका करेक्ट आंसर है। तीन कला इंडक्शन मोटर के नो लोड टेस्ट में कौन सी हानि निर्धारित होती है, ये होती है आयरन लॉस होती है। ठीक है, इसका राइट आंसर होगा। ये भी आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट, इसको आप अच्छे से याद कर लेना।
अगला हमारा क्वेश्चन ये रहा, नेक्स्ट क्वेश्चन है। तो क्वेश्चन में पूछा गया तीन कला मोटर में गति को नियंत्रित करने के लिए कौन सी विधि केवल दो चर गति प्राप्त होती है, दो चर गति प्राप्त होती है वो आपको बताना, ठीक है। तो सभी साथी कमेंट करके बताएंगे इसका राइट आंसर क्या होगा। में टाइमर का क्या काम है, तो टाइमर का जो काम है उसका बताना है। तो ऑप्शन हमारा दिया गया कि क्या काम होगा, ओवरलोड पर ट्रिप करना होता है, पूर्व निर्धारित समय पर चालू करें। ऑप्शन सी हमारा स्टार से डेल्टा में बदलें। ऑप्शन डी हमारा दिया गया पूर्व निर्धारित समय पर स्विच ऑफ करें। तो बताएं इसमें कौन सा राइट होगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। इसको आप बताएं राइट आंसर जल्दी से। सभी साथी कमेंट करेंगे, जल्दी से कमेंट करके बताएं इसका राइट आंसर क्या होगा चार ऑप्शन में से। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर करेंगे option number C is correct answer होगा, यानी कि स्टार डेल्टा में बदलें इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन पर दोस्तों आ चुका है। क्वेश्चन में दोस्तों पूछा गया है कि तीन कला प्रेरण मोटर के लिए इंसुलेशन प्रतिरोध को मापने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है, उस उपकरण का आपको नाम बताना है। ये आपकी एग्जाम के लिए वेरी इंपॉर्टेंट है। आप बताएं इसका राइट आंसर क्या होगा। चार ऑप्शंस में से जल्दी से कमेंट करेंगे सभी साथी, तो जल्दी से बताएं इसका राइट आंसर क्या होगा। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर करके आएंगे ऑप्शन नंबर ए उनका राइट आंसर होगा, यानी कि मेगर इसका करेक्ट आंसर होगा। इसका करेक्ट क्या होगा, मेगर। इसका याद रखना, तीन कला प्रेरण मोटर के इंसुलेशन प्रतिरोध को मापने के लिए किसका उपयोग करें, मेगर का। ये आपका वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप इसको बिल्कुल याद कर लेना, बिल्कुल भूलना मत, ठीक है। अगला क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर दोस्तों आपको दिया गया चित्र में कि इसमें पूछा वाइंडिंग में कौन सा परीक्षण सचित्र है, मतलब यहाँ पर एक वाइंडिंग दी गई, इसका जो सचित्र दिया गया है कौन से परीक्षण का है ये पूछा गया कि ये ध्रुवता टेस्ट है या ग्राउंड टेस्ट या निरंतरता टेस्ट या शॉर्ट सर्किट टेस्ट है। तो बताएं कौन सा राइट आंसर होगा। तो सभी साथी कमेंट करके बताएंगे इसका राइट आंसर कौन सा होगा, जल्दी से बताएं। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर करेंगे option number A is correct answer. इसको बोलते हैं पोलरिटी टेस्ट यानी ध्रुवता टेस्ट बोलते हैं, जैसे कि आपके सामने चित्र में दिया गया ना, ये क्या है, ध्रुवता टेस्ट होगा, ठीक है।
अगला क्वेश्चन दोस्तों आपकी स्क्रीन पर यह रहा। क्वेश्चन में दोस्तों पूछा गया है कि एसी तीन फेज इंडक्शन मोटर का प्रारंभिक करंट क्या है। तो प्रारंभिक करंट क्या है ये पूछा गया, ठीक है। तो ऑप्शन से दिए गए हैं आपकी स्क्रीन पर दिए गए हैं, यहाँ पर देख सकते हैं चार ऑप्शन हैं। तो जल्दी से बताएं इसको पढ़ के कौन सा राइट आंसर होगा। तो सभी साथी कमेंट करके बताएंगे जल्दी से। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर करेंगे हमारा ऑप्शन नंबर डी उनका राइट आंसर होगा, यानी कि क्या होगा इसमें पूर्ण भार धारा का पाँच से छः गुना क्या होगा, तीन एसी मतलब थ्री फेज जो इंडक्शन मोटर का जो प्रारंभिक जो करंट होता है वो कितना होता है, पूर्ण धारा का पाँच से छः गुना होता है। इसको भी आप याद कर लेना आईएमपी के रूप में, क्योंकि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दोस्तों यह रहा, क्वेश्चन में देख सकते हैं। क्वेश्चन में दिया गया है कि आपसे पूछा गया स्टेटर जो होता है साइड से तीन कला इंडक्शन मोटर के गति को नियंत्रित करने के लिए किस विधि का उपयोग किया था, उस विधि का आपको नाम बताना। तो यहाँ पर देखिए चार विधियाँ दी गई, तो जल्दी से बताएं इसका राइट आंसर कौन सा हुआ। जल्दी से पढ़ के बताएं, सभी साथी कमेंट करेंगे इसका राइट आंसर। जल्दी से कमेंट करके बताएं इसका राइट आंसर क्या होगा। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं option number D is correct answer होगा, यानी कि इसमें क्या करेंगे, आरोपित आवृत्ति बदल कर क्या करेंगे हम, स्टेटर साइड से तीन कला इंडक्शन मोटर की गति को नियंत्रित करने के लिए हम कौन सी विधि का उपयोग करें, आरोपित आवृत्ति को बदल कर करेंगे, ठीक है। इसको आप याद रखना, ऑप्शन नंबर डी होगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों ये रहा आपके स्क्रीन पर। दोस्तों क्वेश्चन में पूछा गया है कि तीन कला प्रेरण मोटर की गति नियंत्रण विधि क्या है। तो यहाँ पर देख सकते हैं चित्र दिया गया है, ये कौन सी विधि आपको बताना, देख सकते हैं चार ऑप्शन दिए गए, आपको बताना है इसमें से राइट आंसर कौन सा होगा। तो सभी साथी कमेंट करके बताएंगे इसका राइट आंसर क्या होगा चार ऑप्शन में से। जो जल्दी से कमेंट करें इसका राइट आंसर सभी। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं option number A is correct होगा, यानी कैस्केड संचालन विधि इसका करेक्ट आंसर होगा जो चित्र में दी गई है, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दोस्तों ये रहा। क्वेश्चन में देख सकते हैं, क्वेश्चन में पूछा गया है तीन कला मोटर स्टार्टर के साथ शामिल दो क्रियात्मक सर्किट क्या है, उस सर्किट का आपको नाम बताना। देख सकते हैं यहाँ पर सर्किट दिए गए, इनमें से जल्दी से बताएं इसका राइट आंसर कौन सा होगा चार ऑप्शन में से। और ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपकी एग्जाम के लिए, तो जल्दी से कमेंट करके बताएंगे इसका राइट आंसर। तो सभी साथी कमेंट करें जल्दी से इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं option number D is correct answer होगा, यानी कि इसमें क्या करेंगे, नियंत्रण सर्किट और पावर सर्किट इसका करेक्ट आंसर होगा, जो कि क्या होता है तीन कला मोटर स्टार्टर के साथ ये दो क्रियात्मक सर्किट क्या होते हैं शामिल होते हैं, ठीक है।
अगला क्वेश्चन दोस्तों आपकी स्क्रीन पर दोस्तों ये रहा, क्वेश्चन में देख सकते हैं। क्वेश्चन में पूछा गया है कि जो लेदरॉइड पेपर इंसुलेशन का मुख्य गुण कौन सा है। तो यहाँ देख सकते हैं इसका गुण बताना है कौन सा होगा। चार ऑप्शन से दिए गए, जल्दी से कमेंट करें और ये आपकी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो जल्दी से बताएं इसका राइट आंसर कौन सा होगा चार ऑप्शन में से। तो सभी साथी कमेंट करके बताएंगे इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए चार ऑप्शन में से। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं हमारा option number D is correct answer होगा, यानी कि इसमें क्या बेहतर एंजिंग और पैराविद्युत शक्ति होती है इसमें, किसमें, लेदरॉइड पेपर इंसुलेशन में, ठीक है। अगला हमारा दोस्तों हमारा क्वेश्चन दिया गया, इसमें पूछा गया कुंडल और ओवरहैंग बांधने के लिए किस प्रकार की इंसुलेटिंग सामग्री का चयन किया जाता है। तो उस इंसुलेटिंग सामग्री का नाम बताना। तो यहाँ देख सकते हैं चार दिए गए हैं, इसमें से राइट आंसर आपको कमेंट करना और ये आपकी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो सभी साथी कमेंट करके बताएंगे जल्दी से कौन सा राइट आंसर होगा। तो जल्दी से कमेंट करें इसका राइट आंसर। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर करके आएंगे option number C is correct answer होगा, यानी कि इसमें कौन सा जो होगा टेरेलिन धागे का उपयोग करेंगे, किसमें, कुंडल और ओवर जो हैंग बांधने के लिए करते हैं इंसुलेटिंग सामग्री का चयन करेंगे, वो है टेरेलिन धागा, इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपकी स्क्रीन पर दोस्तों ये रहा, क्वेश्चन में देख सकते हैं। क्वेश्चन में बिल्कुल ध्यानपूर्वक पढ़ना है एग्जाम में, क्योंकि बिल्कुल अगर मिस कर देंगे तो हो सकता है आपको क्वेश्चन गलत हो जाए, इसलिए अच्छे से पढ़ना और उनका ऑप्शन से पढ़ना, उसके बाद राइट आंसर देना, ठीक है। क्वेश्चन दिया गया एसी वाइंडिंग में जो कफिंग के लिए किस इंसुलेशन का उपयोग किया था, उस इंसुलेशन का आपको नाम बताना। तो ये भी आपकी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देख सकते हैं चार दिए गए, इनमें से आपको कमेंट करना कौन सा राइट आंसर होगा। तो सभी कमेंट करके बताएंगे इसका राइट आंसर कौन सा होगा चार ऑप्शन में से। तो जल्दी से बताएं इसका राइट आंसर कौन सा होगा चार ऑप्शन में से। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर करेंगे हमारा option number D is correct answer होगा, यानी कपड़े पर आधारित चिपकाने वाला टेप इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दोस्तों ये रहा, क्वेश्चन देख सकते हैं। क्वेश्चन में दिया है कि वाइंडिंग में कॉइल को क्या कहते हैं। तो वाइंडिंग में जो कॉइल रहती है उसको हम क्या, मतलब सॉरी दोस्तों एसी जो वाइंडिंग में कॉइल को क्या कहेंगे ये पूछा गया। तो देख सकते हैं चार ऑप्शंस हैं कि श्रेणी में जुड़े घुमावों की संख्या, ऑप्शन बी हमारा समांतर में जुड़े घुमावों की संख्या बोलते हैं, या ऑप्शन सी हमारा जो दो समान ध्रुवों में अंतर्गत घुमावों की संख्या, ऑप्शन डी है दो असमान ध्रुवों के अंतर्गत घुमावों की संख्या। तो इसमें से राइट कौन सा ये आपको बताना। तो कमेंट करें जल्दी से, सभी साथी कमेंट करके बताएंगे। तो जल्दी से कमेंट करें इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए चार ऑप्शन में। तो जो, जो भी साथी इसका राइट आंसर करके आएंगे ऑप्शन नंबर ए उनका करेक्ट आंसर होगा, यानी क्या होगा श्रेणी में जुड़े घुमाव की संख्या जो होती है एसी वाइंडिंग में कोयलों को हम कहते हैं, ठीक है। इसको आप राइट आंसर करना ए, और ये आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है।
अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दोस्तों ये रहा, क्वेश्चन देख सकते हैं। क्वेश्चन में पूछा गया है कि किस प्रकार की एसी वाइंडिंग की विभिन्न जो पिचों पर कुंडली, पोल और कला की संख्या एक से अधिक है, तो कहाँ पर है ये बताना है। तो ऑप्शन दिए गए आप देख सकते हैं, चार दिए गए, अचूक कुंडल वाइंडिंग में, और ऑप्शन बी हमारा दिया गया है हीरा कुंडल वाइंडिंग, ऑप्शन सी हमारा दिया है लेफ्ट वाइंडिंग पर फ्लैट लूप, ऑप्शन डी हमारा flat loop non overlapped winding. तो कौन सा राइट होगा आपको बताना, जल्दी से कमेंट करें सभी साथी, कमेंट करके बताएं इसका राइट आंसर क्या होगा चार ऑप्शन में से। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर करके आएंगे option number D is correct answer होगा, यानी क्या होगा, जो flat loop non overlapped winding इसका करेक्ट आंसर होगा। अगले क्वेश्चन चलते हैं। तो अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दोस्तों क्वेश्चन दिया गया, ये एक न्यूमेरिकल क्वेश्चन है, इसमें दिया गया देख सकते हैं यहाँ पर 36 स्लॉट और 36 कॉइल्स और 4 पोल वाले मोटर के लिए 3 कला डबल परत विपरीत वाइंडिंग के लिए कॉइल संख्या और कला पोल की गणना करना है। तो इसमें दोस्तों आपको बता देता हूँ, एक फार्मूला होता है, बस उसके ज़रिए आप इसको आराम से निकाल सकते हैं। तो इसमें आपको करना क्या है, जैसे कि फार्मूला मैंने आपको पहले भी बताया था फिर प्रीवियस वीडियो में, तो यहाँ आपको करना है number of number of coils आ जाएगा, ऐसा ही फेस आएगा, फिर इसके बाद आएगा पोल आ जाएगा, ठीक है, फिर बराबर, बराबर के बाद ऊपर आएगा टोटल नंबर ऑफ क्या हो जाएगा, कॉइल हो जाएगा, नंबर ऑफ कॉइल हो जाएगा, कॉइल्स हो जाएगा, ठीक है, और नीचे आ जाएगा आपका नंबर ऑफ फेस आ जाएगा, ठीक है, फिर इंटू हो जाएगा, फिर नंबर ऑफ पोल हो जाएगा। इसको आप नोट कर लेना, ठीक है, मैंने आपको यहाँ पर थोड़ा समझा दिया तो इस हिसाब से आप नोट कर लेना, ये फार्मूला होता है, इसके जरिए आप, आप आसानी से सवाल को हल कर सकते हैं। अब देखिए, तो सबसे पहले तो मैंने आपको ऊपर बताया था कि टोटल नंबर ऑफ़ कॉइल, तो टोटल नंबर ऑफ़ कॉइल कितने यहाँ पर दिए गए, 36 दिए गए, कितने, 36 दिए गए, ठीक है, बटे फिर नीचे आपका दिया गया नंबर ऑफ़ फेस, तो नंबर ऑफ़ फेस कितने दिए, कितने फेस है, तीन फेस है, तीन फेस आ गया, ठीक है। इसके बाद आप पोल देखिए, पोल कितने यहाँ पर, पोल कितना है, इंटू करके पोल आ जाएंगे, चार पोल दिए। अब आप क्या करना है, इसको डिवाइड कर दें, देखो चार से काटेंगे, चार नंबर की छत्तीस हो जाएगा, ठीक है, और तीन से काटेंगे ये हो जाएगा तीन त्रिका नौ। तो इस प्रकार जो आपका आंसर आएगा ना दोस्तों, तो संख्या पोल और इसकी जो गणना का तीन आएगा, इसका राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर होगा। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर करेंगे ऑप्शन नंबर ए इस करेक्ट आंसर होगा। इसको आप स्वयं एक बार करके देखना तो अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो अगले क्वेश्चन चलते हैं। तो अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दोस्तों आ जाए। क्वेश्चन में देख सकते हैं, क्वेश्चन पूछा गया है कि रिवाइंडिंग प्रक्रिया का एक प्रकार बताना, ये कौन सा प्रकार है जो रिवाइंडिंग प्रक्रिया का है। तो यहाँ देख सकते हैं चार ऑप्शन हैं, आप बताएं इसमें कमेंट करें कौन सा राइट होगा। तो सभी साथी कमेंट करेंगे जल्दी से।
तो जो भी साथी इसका राइट आंसर हमारे कर रहे हैं ऑप्शन नंबर ए उसका करेक्ट आंसर होगा। इसको हम बोलते हैं हाथ से लपेटना। ये कौन सी प्रक्रिया है? ये हाथ से लपेटने वाली जो है रिवाइंडिंग प्रक्रिया है, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दोस्तों ये रहा। क्वेश्चन में पूछा गया three phase slip ring induction motor को शुरू करने के लिए और चलाने के लिए किस प्रकार के स्टार्टर का उपयोग किया जाता है। तो उस स्टार्टर का आपको नाम बताना कि प्रत्यक्ष ऑन लाइन स्टार्टर होगा या रोटर रियोस्टेट स्टार्टर होगा। ऑप्शन सी हमारा गया auto transformer starter, option D हमारा मैनुअल स्टार डेल्टा स्टार्टर होगा। तो कौन सा स्टार्टर है आपको बताना, राइट आंसर कौन सा है। तो सभी साथी कमेंट करके बताएंगे इसका राइट आंसर जल्दी से। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर करेंगे ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर होगा, यानी कि इसमें जो होगा रोटर रियोस्टेट स्टार्टर इसका राइट आंसर होगा, बी इस करेक्ट आंसर होगा। तो अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दोस्तों ये रहा। क्वेश्चन में पूछा गया कि कॉलर का जो कार्य क्या है। जैसे कि यहाँ पे एक कॉलर दिया गया है, इस कॉलर का आपको कार्य बताना क्या है। तो यहाँ देख सकते हैं क्षेत्र के चारों ओर इंसुलेशन प्रदान करता है या कुंडल और टैपिंग के लिए इंसुलेशन प्रदान करता है। ऑप्शन सी हमारा दिया है निकले हुए किनारे के लिए सामग्री को कसने में मदद करता है। ऑप्शन डी हमारा दिया है कि कुंडल से ऊष्मा स्थानांतरण करने के लिए इन जो इंसुलेशन प्रदान करता है। तो कौन सा राइट होगा तो कमेंट करके बताएंगे सभी साथी। तो जल्दी से बताएं इसका राइट आंसर क्या होगा चार ऑप्शन में से। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर करके आएंगे option number A correct answer होगा। यानी इसमें क्या करते हैं कि क्षेत्र के चारों ओर और इंसुलेशन प्रदान करता है। ये क्या करता है, क्षेत्र के चारों ओर क्या करता है, इंसुलेशन को प्रदान करता है। इसका right answer option number A होगा। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दोस्तों ये रहा। क्वेश्चन देख सकते हैं, क्वेश्चन में पूछा गया है कि किस प्रकार के वाइंडिंग जो यहाँ पर दिया गया तार को समरसिबल पंप मोटर्स को वाइंड करने के लिए उपयोग किया जाता है। तो आपको बताना कि कौन सा करेंगे, पीवीसी कवर प्रकार का या टेरलीन थ्रेड प्रकार का या सुपर एनामिल टाइप का या डबल सूती कवर प्रकार का। तो कौन सा करेंगे, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपकी एग्जाम के लिए। तो बताएं इसका राइट आंसर कौन सा होगा। तो सभी साथी कमेंट करें जल्दी इसका राइट आंसर कौन सा होना चाहिए। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं option number A correct answer होगा। इसमें करेंगे पीवीसी कवर प्रकार का हम क्या करेंगे कि जो वाइंडिंग के लिए हम समरसेबल जो पंप मोटर वाइंडिंग के लिए हम क्या करेंगे पीवीसी कवर प्रकार का करेंगे, ठीक है। इसका right answer option number A होगा। तो दोस्तों आज के लिए वीडियो हमारे यहीं तक। तो नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे और नेक्स्ट क्लास में और अच्छे से क्वेश्चन को करेंगे। और अगर आप एग्जाम को क्वालिफाई करना चाहते हैं तो विधिवत तरीके से जितने भी मैं आपको क्लासेस करवा रहा हूँ तो उनको अच्छे से करिए, आपका हंड्रेड परसेंट सीबीटी एग्जाम जरूर क्लियर होगा। और एम्प्लॉयबिलिटी स्किल की सेकेंड ईयर वालों को मैंने चालू कर दी। और एम्प्लॉयबिलिटी में ऐसा रहता है कि जो कुछ टॉपिक्स फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर दोनों में कॉमन रहते हैं तो वो आपको वहाँ से कवर करना पड़ेंगे, ठीक है। तो thank you for watching this video. जय हिंद, जय भारत।